नमस्कार दोस्तों, देखिए ये video जो है इसमें ये इसलिए बना रहे हैं कि जैसे आप अभी देख रहे होंगे कि भारतीय प्रधानमंत्री जो है फ्रांस की यात्रा पर गए हुए हैं। तो फ्रांस की यात्रा पर गए हैं तो कुछ ना कुछ जो है संबंधों में आगे विकास होने की संभावना है। तो देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध हैं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में किन्हीं दो देशों के बीच में जो संबंध होते हैं वो किस तरह से बनते हैं। देखिए पढ़ने को तो हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की किताबों में जो है काफ़ी कुछ पढ़ लेते हैं कि ऐसा किया इस देश ने, वैसा किया इस हमारे इसके साथ ये ऐतिहासिक संबंध है, हमारे इतिहास में ऐसा ऐसा रहा है, इसने हमारे साथ ये अच्छा किया, हमने इसके साथ वो बुरा किया। तो कुल मिलाकर के अब वर्तमान समय में देखिए जो लोग काफ़ी समय से पढ़ रहे होंगे या जानकारी है जिन्हें, तो उनके लिए काफ़ी जो है ये ऐसा कुछ समझने वाली चीज़ नहीं है इसमें। लेकिन नॉर्मली जो लोग नए हैं या जिन्हें अभी ये समझ में समझना मुश्किल है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उन्हें जो है बहुत ज़्यादा चीज़ें याद करनी पड़ती हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं कि संबंधों में आखिरकार चल क्या रहा है, कैसे डेवलप हो जाते हैं, तो इसके लिए जो है ये video बना रहे हैं कि आपको एक बार जो है भारत और फ्रांस को हम उदाहरण के तौर पे इस्तेमाल करेंगे और उसके पहले ये समझेंगे कि देशों के बीच में संबंधों के आधार आखिरकार होते क्या हैं और जब दो देश शुरुआत में कभी मिलते हैं तो उनके संबंधों की शुरुआत कैसे होती है। तो ये चीज़ जो है समझने के लिए है, समझने के लेवल पे है केवल। तो पहले हम लोग ये समझेंगे कि कैसे संबंधों के क्या-क्या आधार हो सकते हैं और किन आधारों पर जो है संबंध तय होते हैं। तो आप देखिए एक बड़ी सामान्य सी बात है, इसको सब जानते हैं कि कोई भी दो देश हों उनके बीच के जो संबंध हैं वो निर्भर करते हैं उनके साझा हितों पर। साझा हित, साझा हित कहने का मतलब साझा हित तो जो हैं सो हैं। सबसे पहली बात ये कि हमें क्या ज़रूरत है। देखिए जैसे दो व्यक्तियों के बीच संबंध है वैसे ही दो देशों के बीच संबंध है। सवाल ये है कि अब जैसे मान लीजिए कि अगर कोई बड़े उद्योगपति को आप देख लीजिए, तो बड़ा उद्योगपति जिसने पचास फैक्ट्री खोल रखी है, तो ऐसा थोड़ा ही है कि पचास फैक्ट्रियाँ जो है अकेला आदमी चला नहीं सकता। तो राष्ट्र जो है वैसे ही अब जैसे भारत है, इतना बड़ा राष्ट्र है, एक सौ चालीस करोड़ जनता का प्रतिनिधित्व करने वाला है और इतनी इतना बड़ा भूभाग है इसका, अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इनका नेतृत्व कर रहा है जब जो भारत, तो ऑब्वियसली स्थानीयता है, नृजातीयता है, बहुसंस्कृतिवाद है और इसके बाद में जो है डोमेन है, जो समुद्री सीमा, ऐसे बहुत सारे आयाम निकलते हैं भारत के पास। तो देखिए आप अधिकतम जो क्या-क्या आयाम हो सकते हैं, तो अब एक चीज़ समझिएगा कि दोनों देशों के बीच जो संबंध की सबसे जो मूलभूत शुरुआत होगी वो ज़रूरत होती है, मीन्स आवश्यकता क्या है किसी देश की। तो आवश्यकता जो है उस देश की तय करती है वहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ हो सकती हैं, है ना, उसकी क्या अवस्थी अवस्थिति है, तो प्लस उसको यहाँ क्या संसाधन पाए जाते हैं, उसकी आबादी जो है वो किस स्तर पे अभी रह रही है, उस आबादी की आय क्या है, आबादी में रोज़गार कैसा है। तो राष्ट्र की आवश्यकताएँ जो है, राष्ट्र की आवश्यकता क्या है, आप राष्ट्र की रचना के बारे में कभी सोचिए। अगर आप छोटे से व्यक्ति के बारे में सोचते हैं तो व्यक्ति व्यक्तियों से मिलकर के बनता है परिवार। चार व्यक्ति मिल गए अगर, अगर पचास परिवार मिल गए तो बन गया गांव, अगर पचास गांव मिल गए तो बन गया जिला, अगर पचास जिले मिल गए तो बन गया राज्य, और जब अट्ठाईस राज्य मिल गए तो बन गया एक देश। मीन्स तो जो एक व्यक्ति की ज़रूरत है वही परिवार में भी लोगों की ज़रूरत होगी, वही गांव में भी लोगों की ज़रूरत होगी, वही ज़िले में भी लोगों की ज़रूरत होगी। कहने का मतलब ये है कि वास्तव में एक राष्ट्र की आवश्यकता जो है वो मानव जीवन की जो आवश्यकता है वही आवश्यकता राष्ट्र की होगी। अब मानव जीवन की आवश्यकता जो है वो कुछ आवश्यकताएं आप देखोगे स्थिर हैं, कुछ जो है स्थिति बदलने के साथ, देश काल परिस्थिति बदलने के साथ बदल जाती हैं। मीन्स अगर रोजगार की स्थिति की आप बात करो तो कोई अगर लैंडलॉक्ड रीजन में रह रहा है कि चारों तरफ से जो है वो घिरा हुआ है, समुद्र नहीं है वहाँ किनारे, तो वहाँ जो रोजगार के तरीके होंगे वो अलग होंगे। वहाँ पे किस तरह की खाने हैं, किस तरह के खनिज पाए जा रहे हैं, तो उस तरह से रोजगार के अवसर निकलेंगे। अब कोई समुद्र के किनारे रह रहा है तो उसके लिए रोजगार के अवसर अलग होंगे, लेकिन रोजगार दोनों के जीवन में कॉमन है। क्यों? क्योंकि आय अगर चाहिए है, पैसा अगर चाहिए है तो दोनों को कमाना तो पड़ेगा, जरिया अलग अलग हो सकता है। तो ज़रूरत दोनों की रोज़गार है, रोज़गार का जो आयाम है वो अलग अलग हो सकता है। तो अब जब राष्ट्र की बात करेंगे तो इसका मतलब राष्ट्र के आयाम में ये दोनों आयाम जुड़ जाएंगे। अब 140 करोड़ का देश है तो आप सोचिए कितने आयाम होंगे भारत के पास, है ना। अब कुल मिला के आप देखिए कि इस समय आप देखेंगे, देखिए संबंधों के बीच में दो मुख्य चीज़ें होती हैं। सबसे पहली चीज़ कि की प्रिंसिपल्स क्या हैं, ठीक है। जैसे भारत और फ्रांस की बात करते हैं तो भारत अगर जो है संबंध बनाना चाहता है वर्तमान समय में, तो की प्रिंसिपल्स मीन्स कुछ कीवर्ड्स के साथ चलती है हर देश की व्यवस्था। तो अब आज का जो दौर है भारत के लिए, तो आप देखेंगे कि भारत की आबादी में युवाओं का प्रतिशत बहुत ज़्यादा है और कहते हैं कि जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो इस समय भारत के पक्ष में है। तो जब डेमोग्राफिक डिविडेंड भारत के पक्ष में है तो भारत के लिए चुनौती क्या है? भारत के लिए चुनौती ये है कि ये जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जो जनांकिकी है, जो जनसांख्यिकी है, इसका समुचित विकास करके इसे संसाधन में बदल पाए। क्योंकि अगर इसे संसाधन में नहीं बदल पाया तो भारत के लिए भविष्य में यही जनांकिकी समस्या के तौर पे खड़ी हो जाएगी कि बेरोजगार अगर रहेंगे लोग तो आपराधिक गतिविधियां बढ़ने की संभावना रहेगी, प्लस अराजकता बढ़ने की संभावना रहेगी। तो भारत के लिए ये एक चुनौती की तरह है और यही मौका है कि अब जब जब आपके घर में कमाने वाले जिस समय सबसे ज़्यादा हैं तो उस समय अगर सबने कमाया तो परिवार स्वतः जो है मजबूत स्थिति में पहुँच जाएगा। अब कमाने की उम्र सबकी है, लेकिन कमा दो लोग ही रहे हैं और खाने वाले दस हैं, तो समस्याएँ बढ़ती जाती हैं। तो इसी तरीके से भारत के लिए भी कुछ की प्रिंसिपल्स हैं इस समय उसकी आबादी और उसकी भौगोलिक स्थिति के संदर्भ में। तो जो की प्रिंसिपल्स हैं आप देखिए कि रोजगार एक बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है भारत के लिए, प्लस भारत जो है वो अभी अपने आप को हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर करने की बात कर रहा है। तो जब भारत खुद को आत्मनिर्भर करने की बात कर रहा है और आत्मनिर्भर करने के साथ साथ रोजगार एक बड़ा मुद्दा है, युवा आबादी है, तो रोजगार के लिए क्या है, उत्पादन की गतिविधियाँ होनी चाहिए। उत्पादन की गतिविधियों के अलावा उत्पादन विश्व स्तरीय अगर नहीं होगा तो विश्व के बाज़ार में फिर जो है हम अपने उत्पादों को खरीद बेच कैसे पाएंगे। तो इसलिए जो है उसमें तकनीकी स्तर भी अच्छा होना चाहिए और तकनीकी स्तर अच्छा होना चाहिए, इसके लिए हमारे पास अच्छी तकनीकें होनी चाहिए। तो या तो हम जो है दुनिया में जिन जिन चीज़ों का विकास हो चुका है हमने सारा कर पाया होता समय से, लेकिन चूंकि हम औपनिवेशिक क्षेत्र रहे हैं, औपनिवेशिक क्षेत्र रहने के कारण हमारा विकास जो है वो कुछ समय के लिए अवरुद्ध रहा, या आप कह सकते हैं कि उसकी दर जो है ऋणात्मक रही। यानी जब आप किसी के उपनिवेश रहते हैं तो उन्होंने अपने लाभ के हिसाब से आपके जन धन हर चीज़ का इस्तेमाल किया, तो इसलिए आप जो है पिछड़े रह गए। तो अब अब आप देखें, इसीलिए आप देखेंगे कि जिन्होंने भी उपनिवेश बनाए दुनिया में वो सब आगे हैं, भले क्षेत्रफल में छोटे हों। जैसे फ्रांस है, भारत के आगे फ्रांस, देखिए भारत के 28 राज्य और यूरोप के 29 देश बराबर ही हैं लगभग, क्षेत्रफल आप देखिएगा मिला के, तो वो 28-29 देश और अकेला भारत कितना बड़ा है। लेकिन इस भारत में औपनिवेशिक शक्ति के तौर पर जो है फ्रांस रहा है कभी, तो फ्रांस जो है भारत से आज तकनीकी क्षेत्र की उन्नति में, रोजगार के क्षेत्र में, या फिर जो है क्षेत्र आबादी है चूंकि कम है, आप कुछ भी कह सकते हैं, तो संसाधन इतने लूट लिए दुनिया से कि लूट के जाके अब जो है सबसे आगे बने बैठे हैं। और अब उदारवादी और तरह तरह की बातें, खैर चलिए ये कोई चर्चा का विषय नहीं है, हम लोग चर्चा कर रहे थे कि संबंध के आधार क्या है। तो भारत के इस समय जो की प्रिंसिपल्स हैं संबंधों के, तो पहला की प्रिंसिपल जो भारत का बनता है वो है को प्रोडक्शन, कि मिल करके सह उत्पादन करेंगे। दूसरा है को डेवलपमेंट, सह विकास करेंगे। क्यों? क्योंकि विकास करने में संसाधनों का इस्तेमाल होगा। प्लस तीसरा क्या है कि हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र पे इस समय जोर देते हैं कि हमें तकनीकी का हस्तांतरण किया जाए। तो तकनीकी हस्तांतरण से क्या होगा, प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो सकता है, डेवलपमेंट में भी जो है हमें अच्छी डायमेंशंस मिलेंगी और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र से जो है हम आगे फ्यूचर भी और भी चीज़ें डेवलप कर सकते हैं। जैसे आप इसरो का ही देख रहे होंगे, इसरो को जो है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र नहीं कर पाया रशिया एमटीसीआर की वजह से। मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजाइम एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसकी वजह से कुछ प्रतिबंध लगे थे रशिया के ऊपर, तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र नहीं हुई क्रायोजेनिक इंजन की, पर सात क्रायोजेनिक इंजन दिए रशिया ने और हमने उन सात क्रायोजेनिक इंजन से धीरे धीरे करके अब अपना खुद का क्रायोजेनिक इंजन डेवलप कर लिया। अब आप देखिए वही L V M three rocket बना लिया है, चंद्रयान थ्री तो लॉन्च कर दिया उससे, उसके बाद गगनयान मिशन तो हम उससे लॉन्च करना चाह रहे हैं। उसी जी जो एल वी एम थ्री है, जो G S L V M K three भी बोलते हैं इसको, इसी को हम जो है आगे ह्यूमन रेटेड लॉन्च व्हीकल में भी कन्वर्ट करके अभी जो है अपने एस्ट्रोनॉट्स को अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी कर रहे हैं। तो ये जो है तकनीकी विकास का असर होता है, है ना, कि कितनी तेज़ उन्नति हो जाती है। आप देखिए इसके बाद अगला पहलू जो है वो होता है गवर्नेंस। ठीक, तो चार हो गए, co production, co development, technology transfer, governance. देखिए इसमें जो है कहीं कुछ लिखा नहीं है इसकी स्लाइड में, आप जो है अगर नोट डाउन करना चाहें तो आप अपने हाथ से कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए, अभी एकदम स्टार्टिंग ही है, सारे आयाम लास्ट तक आप नोट कर लीजिएगा। तो co production, co development, technology transfer, governance, ठीक है। अब उसके बाद में जो दो देशों के बीच की पार्टनरशिप होती है वो उसको जो है कैसे तय किया जाएगा। तो अगर लंबे समय से अच्छे संबंध चले आ रहे हैं तो कहेंगे रिलायबल पार्टनरशिप है, और अगर ज़्यादा ऐतिहासिक संबंध है तो कहने लगते हैं नेचुरल पार्टनरशिप है। तो नेचुरल और रिलायबल का मतलब आप समझ रहे होंगे। नेचुरल का मतलब क्या है कि स्वाभाविक तौर पर हम आपके लिए कुछ चीज़ों में काम आ सकते हैं और आप मेरे लिए काम आ सकते हो, मीन्स हम लोग एक दूसरे के पूरक के तौर पर हैं। और रिलायबल का मतलब क्या है कि भले हम आपके काम ना आ रहे हों, लेकिन हमें ये भरोसा है कि आप हमें चीट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये रिलायबल और नेचुरल होने का अंतर है। हालांकि हमारे भारत के जिसके साथ भी संबंध रिलायबल भी हैं और नेचुरल भी हैं। बस अमेरिका के अभी कुछ दिन पहले उन्होंने एक एडिटोरियल डिस्कस किया था कि अमेरिका के बारे में ये एक ऑथर ने लिखा था कि अमेरिका के इतिहास को आप उठा करके देखेंगे तो वर्ल्ड के सिनेरियो में अमेरिका की प्रायोरिटीज़ और फ्रेंड्स कब बदल जाते हैं ये कोई नहीं जानता। लेकिन इतिहास में हमने कई बार देखा है कि अमेरिका ने अपनी प्राथमिकताएं और अपने मित्र समय-समय पर बदले हैं। आज जिस अमेरिका के साथ में भारत जो है अपने संबंधों की नई पीढ़ी में प्रवेश कर गया है, उसी अमेरिका ने एक समय 1971 में जब हम लोग बांग्लादेश के लिबरेशन जो मोर्चा था उसके लिए उसको मुक्त कराने की कोशिश कर रहे थे, तो यूएस ने जो है अपनी सेवेंथ फ्लीट भेजी थी बंगाल की खाड़ी के लिए।
तो इस तरीके से स्थायित्व तो नहीं है अमेरिका के साथ संबंधों में, तो रिलायबल है कि नहीं अभी आप सोचिएगा, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, जब सामान का लेन देन होगा तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात आती है। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट, क्योंकि बैलेंस ऑफ पेमेंट जब दोनों देशों के बीच संबंध होते हैं तो देखिए सीधी सी बात है कि पैसा ज़्यादा खर्च अगर हम करेंगे तो हम गरीब हो जाएंगे, तुम करोगे तो तुम गरीब हो जाओगे। तो इसलिए पैसा ऐसे खर्च करो कि बैलेंस बना रहे, ना हम गरीब हों ना तुम, बस केवल ज़रूरतें पूरी होती रहें। ऐसा ना हो कि हमारी संपन्नता बढ़ जाए तुम्हारी गिर जाए, या तुम्हारी संपन्नता बढ़ जाए हमारी गिर जाए। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट यानी बैलेंस में ट्रेड करते हैं, उसे बैलेंस ऑफ पेमेंट बोलते हैं, आप जानते होंगे, है ना। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट आप हमारे यहाँ कर सकते हैं। तो अगर हमें अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, हमारे पास पर्याप्त संसाधन नहीं है, तो आप देखेंगे co production, co development, technology transfer, governance और रिलायबल या नेचुरल पार्टनरशिप के लिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, तो इन सारी चीज़ों के लिए कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो हम भारत चूंकि जो है एफडीआई की तरफ आगे बढ़ता ही रहता है कि हमें हमारे यहाँ जो है निवेश आए। आप देखेंगे इन्वेस्ट इंडिया प्रोग्राम भी चला रखा है भारत ने। फिर उसके बाद तो अब ट्रांजैक्शंस, जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं, या फिर जैसे आप देखते होंगे कि हम भारत है तो भारत जो है देशों को अभी फिलीपींस के साथ में अभी जो फिफ्थ ज्वाइंट कमीशन की मीटिंग हुई है तो उसमें भारत ने जो है उनको नेवल एसेट्स खरीदने के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट दे दी। तो ऐसे ही जो है लाइन ऑफ क्रेडिट भारत को भी भारत से ज़्यादा संपन्न कोई देश दे सकता है, या फिर कोई ग्रांट मिल सकती है, लोन मिल सकता है, एड मिल सकता है, जैसे कि वर्ल्ड बैंक देते रहते हैं, है ना। अब उसके बाद देखिए, जब दो देशों के बीच में संबंधों की शुरुआत होती है तो सबसे पहले क्या होता है कि फॉर्मल बातचीत शुरू होती है, जिसको औपचारिक वार्ता कहते हैं। तो सबसे पहले औपचारिक वार्ता होगी। औपचारिक वार्ता के बाद में फिर क्या होता है कि एक संवाद के लिए तंत्र बनाया जाता है, फिर डायलॉग मैकेनिज्म एस्टेब्लिश की जाती है। फिर उस डायलॉग मैकेनिज्म के एस्टेब्लिश होने के बाद हाई लेवल एक्सचेंजेस होते हैं, हाई लेवल जो विजिट्स होती हैं उनके एक्सचेंजेस होते हैं। हमारे राष्ट्रपति उनके यहाँ चले गए, उनके राष्ट्रपति हमारे यहाँ आ गए, तो उनके साथ फिर जो है डेलीगेशन आते हैं, डेलीगेशन आते हैं, डेलीगेशंस में आपस में बातचीत होती है, डेलीगेशन में अलग अलग कई तरह के लोग आते हैं, हर सेक्टर से जुड़े हुए, तब रिश्ते जो है थोड़े और डेवलप होते हैं। और जब हाई लेवल एक्सचेंजेस स्टार्ट हो जाते हैं तो उसके बाद में कुछ टाइम के बाद जो है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप होती है। मीन्स स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का मतलब क्या है कि अब कई क्षेत्रों में हम एक साथ जो है परस्पर सहयोग की भावना के साथ आगे बढ़ेंगे, तो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप स्टार्ट हो जाती है। अब आप देखिए, जब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप स्टार्ट होती है तो फिर बहुत सारे फील्ड जो है आ जाते हैं, हर चीज़। अब आप देखिए, देश जो है बिजनेस के लेवल पे व्यापार को लेकर के बातचीत होगी, तो डेलीगेशन में उनके यहाँ की कंपनी के सीईओ, हमारे यहाँ की कंपनी के सीईओ, तो बातचीत होगी, तो सीईओ फोरम की बैठक हो जाएगी। यही सब आप देखते होंगे, जब देखते होंगे ना संबंध कभी आते हैं कि सीईओ फोरम की पांचवी बैठक हुई तो सीईओ फोरम की बैठक हो गई। डिफेंस के सेक्टर में हम कोऑपरेशन करेंगे तो आर्मी हो चाहे नेवी हो चाहे एयरफोर्स हो, अब उसमें जो है जो भी इक्विपमेंट्स है, जो भी तकनीक है, हम अगर पीछे हैं तो हमें ज़रूरत है, अगर हमसे कोई पीछे है तो उसे हमारी ज़रूरत है। इस आधार पे अब जैसे मान लीजिए एयरफोर्स है तो एमआरओ फैसिलिटी हो गई, मीन्स जो हवाई जहाज़ वगैरह हैं उनको रिपेयर वगैरह करने की जो फैसिलिटी होती है उसको एमआरओ फैसिलिटी कहते हैं। ऐसे ही जो नेवी के जहाज़ हैं उनके लिए भी एमआरओ फैसिलिटी होती है, है ना। एक्चुअली क्या है कि ये एमआरओ फैसिलिटी आप समझिएगा कि हम लोग जो भारत अमेरिका संबंधों को डिस्कस कर रहे थे तो हम लोगों ने वहाँ पे बात की थी कि एमआरओ फैसिलिटी जो है वो पोर्ट्स पे शिप्स के लिए होती है, जो हवाई जहाज़ होते हैं, हवाई जहाज़ों के लिए एमआरओ फैसिलिटी नहीं, उसको कुछ और बोलते हैं, अभी इस समय ध्यान नहीं आ रहा है, चलिए ध्यान आएगा तो बताऊंगा आपको बाद में, ठीक है। अभी देखिए तो डिफेंस का फील्ड हो गया, उसके बाद ऊर्जा की ज़रूरत है तो ऊर्जा में क्लीन एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी या सिविल न्यूक्लियर, जैसे न्यूक्लियर एनर्जी की भी ज़रूरत पड़ती है तो ये क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन की चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए ग्रीन हाइड्रोजन हो गई, एलएनजी हो गया, तो हम इन चीज़ों से रिलेटेड जो भी मुद्दे होंगे उन पर बातचीत होगी। फिर हम जिस क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियों को चला रहे हैं उस क्षेत्र में हमारी जो है सुरक्षा सुनिश्चित हो पाए, इस पर जो है मुद्दा बन जाता है। उसके बाद आप देखो कि अर्थव्यवस्था के लेवल पे, तो अर्थव्यवस्था के लेवल पे आप चाहें तो मैक्रो लेवल पे देखिए, चाहे माइक्रो लेवल पे देख सकते हैं, दोनों लेवल पे जो है संबंध बनने की संभावना होती है। फिर जो व्यापारिक संबंध होते हैं, जो अर्थव्यवस्था से रिलेटेड संबंध होते हैं, तो ग्लोबल अर्थव्यवस्था में भी किस तरीके से सहयोग कर रहे हैं हम लोग, बाइलेटरली द्विपक्षीय स्तर पे हम लोग किस तरीके से सहयोग कर रहे हैं। उसके बाद आप देख रहे होंगे कि टेक्नोलॉजी के दौर है तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की ओर दुनिया चल रही है, तो ग्लोबली डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की कंडीशन क्या है, उसमें हम लोग क्या हेल्प कर सकते हैं, या हमने अपने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में कुछ नई अच्छी चीज़ डेवलप कर दी है हम आपको दे देते हैं, या आपने कुछ डेवलप कर लिया है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए तो आप हमें दे दीजिए। ऐसे ही स्पेस सेक्टर हो गया, तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो है हमारा अच्छा आपका अच्छा, या फिर जो है कभी हमें आपकी फैसिलिटी की ज़रूरत पड़ गई, आपको हमारी फैसिलिटी की ज़रूरत पड़ गई, तो अलग अलग लेवल पर या हम लोगों ने कोई साझा मिशन कर लिया, जैसे आप देख रहे होंगे निसार सैटेलाइट जो है नासा के साथ मिलके बनाया, ऐसे ही जो फ्रांस की स्पेस एजेंसी है सी एन ई एस, उसके साथ में भी जो है हमारा कोलेबोरेशन होता ही रहता है। फिर स्पेस सेक्टर के बाद आप देखेंगे तो कभी-कभी हाईएस्ट सिटीजन अवार्ड दे दिए जाते हैं, जैसे अभी फ्रांस ने जो है इंडियन प्राइम मिनिस्टर को हाईएस्ट अवार्ड दिया अपने कंट्री का, नेशनल अवार्ड। फिर उसके बाद चूंकि डायस्पोरा है, डायस्पोरा मतलब कि हमारे देश के लोग जो है वहाँ या तो लेबर के तौर पे हैं या फिर पढ़ाई करने के लिए गए हुए हैं, या फिर तो आप देखेंगे आपस में लोगों जब रहते हैं तो लोगों के साथ संबंध बनते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर फ्रांस से यहाँ बच्चे कोई पढ़ने आ गए या रहने आ गए या जॉब करने कोई आया है, तो people to people tie develop होंगे ना भाई। कुछ वो भारत के बारे में जानेंगे तो हम भी तो कुछ फ्रांस के बारे में जानेंगे, वही सेम फ्रांस को लेकर ये कंडीशन है। तो अब डायस्पोरा के मामले में क्या होगा, वीज़ा क्या वीज़ा का इशू होगा, तो वीज़ा को लेकर के जो है अपनी अपनी पॉलिसी बेहतर बना सकते हैं। एजुकेशन में क्या होगा, यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स को लेकर इशू होगा, स्कॉलरशिप्स के रिगार्डिंग इशू हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद हिस्टोरिकली हमारे रिलेशन कैसे रहे हैं, तो हिस्टोरिकी हिस्टोरिकली रिलेशंस के बेसिस पे जो है कल्चर और टूरिज्म को जो है हम लोग बढ़ावा दे सकते हैं, तो कल्चर और टूरिज्म को कैसे प्रमोट करेंगे। फिर उसके बाद हमने कोई इनिशिएटिव चलाया है, आपने कोई इनिशिएटिव चलाया है, तो आप हमारे इनिशिएटिव को सपोर्ट करिए, हम आपके इनिशिएटिव को सपोर्ट करते हैं। जैसे इंडो पैसिफिक रीजन को लेकर के इंडिया का जो है इनिशिएटिव है आई पी ओ आई है ना, इंडो पैसिफिक ओशियन इनिशिएटिव, तो इंडियन ओशी इंडो पैसिफिक ओशियन इनिशिएटिव का सपोर्ट करता है फ्रांस। ऐसे ही जब फ्रांस कोई इनिशिएटिव चलाएगा तो भारत सपोर्ट करेगा। फिर जो अंतर्राष्ट्रीय मंच हैं, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे जो हम प्रतिबद्धताएं दोहरा रहे हैं, आप हमारी प्रतिबद्धताओं का समर्थन करिए। ऐसे सुरक्षा परिषद का विस्तार किया जाए, भारत को स्थायी सदस्य बनाया जाए विस्तारित सुरक्षा परिषद में। तो इस तरीके की हमारे जो स्टैंड है उनको आप इंटरनेशनल फोरम में सपोर्ट करिए, हम आपके जो है कोई इंटरनेशनल फोरम में सपोर्ट करेंगे, आपके जो स्टैंड्स होंगे उनको, है ना। फिर उसके बाद जो साइबर है, जैसे इस समय साइबर फील्ड जो है, ये साइबर फील्ड काफ़ी तेज़ी से उभर रहा है। देखिए कुछ क्षेत्र उभरते हुए हैं, जैसे आप देखेंगे कि एक तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, स्पेस सेक्टर हो गया, या फिर जो है साइबर हो गया। अब जैसे टेररिज्म है, आपके यहाँ भी आतंकवादी घटनाएं हो रही हैं, हमारे यहाँ भी आतंकवादी घटनाएं हो रही हैं, तो दोनों लोग एक दूसरे के साथ जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं वो शेयर कर सकते हैं। फिर उसके बाद अब तकनीकी विकास में क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में आप देखो तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लेवल पे हम जो है क्या आपस में टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या किस स्तर पे आपसी सहयोग, या हमारे जो एकेडमिशियंस हैं, साइंटिस्ट हैं, वो किस तरीके से आपस में सहयोग के साथ आगे बढ़ सकते हैं, संस्थानों की स्थापना की जा सकती है। फिर सेमीकंडक्टर और क्रिटिकल मटेरियल्स को लेकर के भारत को ज़रूरत है, तो सेमीकंडक्टर और क्रिटिकल मटेरियल सप्लाई को लेकर के जो है हमारे संबंध किसी के साथ विकसित हो सकते हैं। फिर बाइलेटरल लेवल पे हम अपने हर जितने हमारे फील्ड हैं, इन फील्ड्स में अलग-अलग पॉलिसी बना सकते हैं हर चीज़ के लिए कि किस लेवल का सहयोग हम आपस में रखना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप देख रहे होंगे कि बहुत से पहलू जो हैं, बहुत से क्या मतलब लगभग लगभग सारे पहलू हमने आपको जो है कवर कर दिए हैं कि इतने सारे पहलू निकल करके आते हैं। बस की तो दो चीज़ें हैं, या तो की प्रिंसिपल्स जैसे co production, co development, technology transfer, governance, partnership, reliable reliable and natural, import export, financial transactions, investment, ये की प्रिंसिपल्स हैं। ओके, और उसके बाद सेक्टर कौन कौन से हैं तो एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले फॉर्मल बातचीत स्टार्ट होगी, औपचारिक वार्ता, फिर डायलॉग मैकेनिज्म बनेगा, उसके बाद हाई लेवल एक्सचेंजेस होंगे, हाई लेवल एक्सचेंजेस के बाद स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में आएंगे। जैसे फ्रांस के साथ में जो है हमारी स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप उन्नीस सौ अट्ठानवे से शुरू हुई और इस समय जो है पच्चीस वर्षों का समय पूरा हो गया है। तो इसीलिए जो है कल अपने स्टेटमेंट में वहाँ जो ओपनिंग स्टेटमेंट था उसमें जो है भारतीय प्रधानमंत्री जी ने बोला कि हम 25 वर्षों के आधार पर अगले 25 वर्षों की नींव रख रहे हैं, है ना। तो ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप 1998 में हुई थी, अब 25 वर्ष जो है पूरे हो गए हैं। तो अब इसके बाद आप देखिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप होगी। जब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप होगी तो फिर बिजनेस के लेवल पे जिसमें सीईओ फोरम वगैरह आ जाएंगी, डिफेंस के लेवल पे जिसमें आर्मी नेवी एयरफोर्स से रिलेटेड हो गया, तीसरा सिविल न्यूक्लियर, चौथा एनर्जी, एनर्जी में आप रिन्यूएबल और क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ, पांचवा इंडो पैसिफिक रीजन एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है, छठवां इकोनॉमी मैक्रो लेवल पे, माइक्रो लेवल पे, मैरीटाइम डोमेन को लेकर के या फिर ग्लोबल इकोनॉमी को लेकर के, है ना, या बाइलेटरल इकोनॉमी को लेकर के। फिर सातवां डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, अब जैसे भारत का यूपीआई जो है वो फ्रांस में लॉन्च किया जाएगा, है ना, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जो है इंडिया का। तो आठवां स्पेस सेक्टर हो गया, नौवां डायस्पोरा हो गया, फिर कल्चर हो गया, हिस्टोरिकल रिलेशनशिप हो गए, टूरिज्म हो गया, है ना, partnership in one another initiative हो गया, मीन्स जो आपस में हमारे इनिशिएटिव हैं उनमें हम एक दूसरे का क्या सहयोग कर रहे हैं। उसके बाद सपोर्ट ऑन इंटरनेशनल फोरम्स हो गया, रिगार्डिंग our stands कि हमारे क्या स्टैंड्स हैं, साइबर हो गया, साइबर सिक्योरिटी का इशू, टेररिज्म का इशू, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इशू, सेमीकंडक्टर का इशू, क्रिटिकल मिनरल सप्लाई का इशू, है ना, policy formation at bilateral level for every sector. तो ये इतने सारे आयामों पर जो है हम संबंध अपने विकसित करने का प्रयास करते हैं। अब इन्हीं सारे आयामों पे हम जो है भारत फ्रांस संबंधों में क्या विकास हुआ है आगे, कल हम लोग जो है इस पर बातचीत करेंगे। आज थोड़ा फाइनलाइज भी हो जाएगा कि भारत फ्रांस संबंधों में आप देखिएगा कि इन्हीं आयामों पर विकास होगा, तो क्या-क्या विकास होता है इसको हम लोग देखेंगे। और तो आज हम लोग जो है यहीं पर इस video को समाप्त करते हैं। अगर आपको video पसंद आए और किसी को, अब ये देखिए ये क्या है, ये न्यू कमर्स के लिए है कि ये समझने की चीज़ है, ज़्यादा जो लोग पहले से काफ़ी पढ़े हुए हैं उनको ये थोड़ा बोरिंग लग सकता है। और इसमें देखिए दिमाग आपको कुछ नहीं लगाना था, केवल सुनते रहना था। तो कल हम लोग जो डिस्कस करेंगे कि भारत फ्रांस संबंधों में क्या विकास हुआ, इसको फिर जो है सब लोग सुन सकते हैं। अभी फ़िलहाल समझने के स्तर पे कि दोनों दो देशों के बीच में संबंधों का विकास कैसे होता है, क्या जो है सिद्धांत होते हैं मीन्स विकास के, संबंधों के विकास के, या फिर जो है कैसे जो है साझा हित पनपते हैं देशों के, और किस तरीके से जो है हम लोग किस स्तर पर दो देशों के आपसी संबंध को समझ सकते हैं। हाँ देखिए, इसको समझने के बाद आप जो है मेंस के दौरान आंसर राइटिंग करते समय आंसर बहुत ईजिली लिख सकते हैं। आपको कम से कम जो है किसी पॉइंट की कमी नहीं पड़ेगी किसी भी देश के साथ। आपको किसी भी देश के साथ संबंध देखने हो, आप बस सीधे से ये जो है बीस पैरामीटर और की प्रिंसिपल के साथ देख लीजिए कि किसके साथ क्या डेवलपमेंट हुआ है, किसके पास क्या है, किसके पास क्या नहीं है। किसी के लिए हम बाज़ार हैं, कोई हमारे लिए बाज़ार है, किसी से हम खुद खरीदते हैं चीज़ें, किसी को हम खुद बेच रहे हैं, है ना। तो कोई सेक्टर हमारा इस समय बहुत ग्रोइंग है, कोई किसी दूसरे का बहुत ग्रोइंग है। तो कुल मिलाकर के जो कुछ भी करेंगे हम करेंगे ऐसे कि या तो हमें फ़ायदा हो या फिर हमें नुकसान ना हो। दोनों बातों में अंतर है, या तो हमें फ़ायदा हो या फिर हमें नुकसान ना हो। मीन्स या तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो बना रहे या फिर हमारे पक्ष में रहे, सब यही कोशिश करते हैं। और ज़रूरतों के आधार पर जो है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन चूँकि भारत आप देखते हैं भाई वसुधैव कुटुम्बकम हमारी थीम वसुधा ही परिवार है। और वास्तव में देखिए भारतीय संस्कृति जो एक अनोखी संस्कृति है, आप कभी भी देखेंगे तो आपको खुश होना चाहिए कि आप जो है भारत जैसे देश के नागरिक हैं। ठीक है, चलिए नमस्कार, धन्यवाद। अगर आप जो है अच्छे लगते हो आपको video तो आप कम से कम जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, थोड़ा हमें भी मोटिवेशन मिलता रहेगा काम करने के लिए। नमस्कार, धन्यवाद।